आज बड़े दुख और भारी मन से मैं आठ दिसंबर 2021 की दोपार में हुई मलेट्री हेलिकॉप्टर जिसमें भारत के प्रथम चीफ आप डिफेंस स्टाफ जन्रल बिपन रावत उनकी धर्म पत्ने पिवं 12 अन्य सवार थे कि दुरगटना के दुरभागेपूर समाचार से भागत कराने के लिए आप सभी के भी खड़ा हुआ हूँ अज्यक्ट मोद है जन्रल बिफिन रावत डिफेंस सर्विसेज स्टाफ काले वेलिंग्टन के इस्टुडंट आप सर्थ से इंटरेक्ट करने के लिए अपने एक सीडूल वीजित पर थे एरफोर्स के यहमाई 17 V5 हेलिकाप्टर ने कल 11 बज कल 48 मिनट पर सुलूर एरवेज से अपनी उडान भरी जिसे 12 बज कर 15 मिनट पर वेलिंग्टन में लेंड करना था सुलूर एरवेज के एर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग 12 बज कर 8 मिनट पर हेलिकाप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया बाद में कुनूर के पाथ जंगल में कुछ अस्थानी लोगों ने आग लगी हुई देखी जब वे भाग कर उस अस्थान पर पहुँचे तो उन्होंने मिलिट्री हेलिकाप्टर के आउसेश को आग की लगतों से घिरा हुआ देखा अस्थानी प्रसासन से एक बचाओ दल उस जगह पर पहुँचा उन्होंने क्रैस साइट से सर्वाइवर्स को रिकवर करने का भी प्रियास किया उस अवसेश से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन सब को यथा सिग्र वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पीटल पहुँचा आया गया प्राप्ति जानकारी के अनुसार उस हेलिकाप्टर में सवार कुल 14 लोगों में से 13 लोगों की मिर्ट्टी हो गई जिन लोगों की दुर्भा के पूर्ण मौते होई हैं उनमें चीफ आप डिफेंस स्टाफ, इनकी धर्म पत्नी स्रिमती बधुलिका रावत, उनके रक्षा सलाहकार ब्रिगेडियर लख्विंदर सिंग लेड़र, स्टाफ आपसिर लेटनें करनल हरजिंदर सिंग, और एर हेलिकाप्टर क्रिव समेच आड़ फोर्सेस के नौ अन्यलोग सामिल हैं, उनके नाम हैं विंग कमांडर प्रिख्वी सिंग चोहान, स्क्वैडन लीडर पुलदीब सिंग, जुनियर वारंट आपसर राना प्रतापदाश, जुनियर वारंट आपसर अरकल प्रदीप, और ह साई तेजा, सभी पार्थिव सरीर को आज साम तक इंडियन एर फोर्स प्लेन से दिल्ली लाया जाएगा, ग्रुप कैप्टन वरुन सिंग, वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पिटल में लाइव सपोर्ट पर हैं, और उन्हें बचाने के हर संभो प्रयास किये जा रहे हैं, एर चीफ मार्शल त्री वी आर चौधरी को घटना अस्थल पर दुरगटना की सूचना प्राप्त होने पर कल ही भेज़ दिया गया है, उन्होंने घटना अस्थल यों वेलिंग्टन हास्पिटल जाकर इस सित का जायजा लिया, इस दुरगटना के संबंध में, इंडियन वेलिंग्टन पहुँचकर अपना कारिप दारंब कर दिया है, चीफ आफ डिफेंस स्टाफ का अंतिम संसकार फुल मिलिटरी आउनर के साथ किया जाएगा, और अन्ने सभी मिलिटरी परसनल का अंतिम संसकार भी एप्रोप्रियेट मिलिटरी आउनर के साथ ही किया जाएग अध्यक्षम हो रहे, मैं देश की ओर से सभी दिवंगत लोगों को प्रधांजली अर्पित करता हूं और उनके परिवार जनों के परती संबेदना भी व्यक्त करता हूं